Hi everyone, welcome back to this fresh video. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो कंपार्टमेंट स्टूडेंट्स है उनका Form Fill up का Last Date क्या है। What is the last date for compartment form fill up, how to pass compartment exam. तो आप लोग अभी पूछ रहे हो सर पास कैसे होंगे और Last Date क्या है। Form Fill up को जल्दी से कंप्लीट कर लो क्योंकि Last Date बहुत करीब आ चुका है। क्या है डेट मैं आपको बताऊंगा, सर्कुलर में लेके जाऊंगा, बट उससे पहले बता दूं कि अभी आप पास कर सकते हो। बहुत लोग ना बहुत निराश हो चुके हैं कि इतने बार तो हम अटेम्प्ट दे लिए और अभी पास नहीं हो पाएंगे। बट एक चीज़ याद रखो कि ये आपका जो लास्ट अटेम्प्ट है, अगर आप लास्ट टाइम अपीयर कर भी रहे हो आप कर सकते हो पास, क्योंकि इस बार आप तैयारी करोगे। पिछले जितने भी बार आपने एग्ज़ाम अपीयर किया है, हो सकता है बहुत सारे मल्टीपल रीजंस होंगे, आपको पढ़ाई समझ में नहीं आया या फिर आपने केयरलेसली पढ़ाई किया या आपको अच्छा टीचर नहीं मिला, बट इस बार आप थोड़ा सा मेहनत करो और रिजल्ट आपको डेफिनेटली मिलेगा। कोई भी आपको रोक नहीं सकता पास होने से। ये है मेरे तरफ से मैसेज। आगे मैं बताऊंगा, यहाँ पे सर्कुलर आपके सामने ओपन करता हूँ। ये है नोटिस जो कि सीबीएसई ने ऑफिशियली रिलीज किया है। यहाँ पे with without late fees, with late fees और Last Date वगैरह, फीस सबमिशन, सब कुछ के बारे में डिटेल में दिया गया है। आपको क्या करना है, विदाउट लेट फीस वाला सेक्शन देखो, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा without late fees. Without late fees का जो डेट है, आप जूम करके यहाँ पे हम देखेंगे 31 मई से लेकर 15 जून तक। तो 15 June is the last date. 15 तारीख के बाद और Form Fill up नहीं होगा। कोई हम एक्सटेंशन भी यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि डेट और थोड़ा सा बढ़ाया जाएगा उसके बाद एक्सटेंशन दिया जाएगा फिलअप करने के लिए। वो हुआ था लास्ट ईयर सितंबर अक्टूबर में, बट इस साल डोंट एक्सपेक्ट कि ऐसा कुछ एक्सटेंशन होगा डेट शीट का, जो डेट अभी सबमिशन का है। और जो प्राइवेट कैंडिडेट के लिए ये डेट है, at the same time regular candidate के लिए भी जो स्कूल वाले एलओसी सबमिट करेंगे उनका भी डेट यही है, तो कोई अलग डेट नहीं है। आप सभी को इसीलिए मैं बोलना चाहूँगा कि ये जो स्पेसिफिक टाइमलाइन दिया गया है आप कंप्लीट कर लो अपना सारा प्रोसेस। इसमें कुछ नहीं करना होता, फॉर्म में बहुत ईजी स्टेप्स है। एड्रेस भरो, स्टेट, फिर डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड और उसके बाद आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इतना डिटेल सबमिट करने के बाद फोटो और सिग्नेचर। मोस्टली फोटो और सिग्नेचर में प्रॉब्लम हो रहा है तो उसमें मैं हेल्प करता हूँ। मैं जो Form Fill up कराता हूँ प्रॉपर साइज में क्रॉप हो और लेस देन 50 के बी, मोर देन 10 के बी, वो फाइल साइज रहना चाहिए। अगर वो आप करते हो तो फिर इजीली आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हो। और यहाँ पे schedule of for fee payment दिया गया है, date of submission of application form plus 2 days, that is seventeenth May Monday, please see illustration. तो यहाँ पे क्या है कि पंद्रह तारीख तक आपको टाइम दिया जा रहा है फॉर्म फिलअप करने का, सबमिट करने का, अपलोड इमेजेस, बट जो फी पेमेंट है वो आप दो दिन बाद कर सकते हो। दो दिन बाद तक, दो दिन बाद नहीं, दो दिन बाद तक, यानी कि अगर पंद्रह को खत्म हो रहा है तो सत्रह तारीख तक आप फी पेमेंट कर सकते हो, जो कि है मंडे सत्रह जून, क्योंकि एग्जैक्टली सत्रह जून से आपके पास रहेगा एक महीने से दो दिन कम, अट्ठाईस दिन के आसपास रहेंगे फॉर योर फाइनल एग्जाम। और जब पंद्रह तारीख होगा फिर हम थर्टी डेज फॉर कंपार्टमेंट एक चैलेंज भी शुरू करेंगे, जहां पे आप रोज पढ़ाई करोगे और अपना अपडेट दोगे कितना आपने पढ़ाई किया, क्या पढ़ाई किया, कैसे आप कर रहे हो, वो सभी चीज़ों के बारे में। तो फिर से मैं कुछ ऐसे लास्ट मोमेंट टिप्स देना चाहूँगा कि यार फॉर्म फिलअप कर लो, फिर मिस हो जाएगा, आप बोलते रहोगे कि मिस हो गया मेरा और मैं कर नहीं पा रहा हूँ प्रिपरेशन, और प्रिपरेशन किया भी है तो मैं एग्जाम नहीं दे पा रहा हूँ, ऐसा नहीं होगा। रिकॉर्ड नॉट फाउंड स्टूडेंट जो थे उनको मैंने ऑलरेडी एड्रेस कर लिया है कि जिन लोगों का रिकॉर्ड नॉट फाउंड आ रहा है उनको क्या करना है। इस बार आप एग्जाम नहीं दे सकते। जो सिक्स जो सिक्स सब्जेक्ट्स वाले थे, जिनका छः सब्जेक्ट था, वो लोग नहीं दे सकते, ये चीज़ आपको क्लियर रखना पड़ेगा। और जो लोग का पांच सब्जेक्ट था वो तो दे सकते हो, और लास्ट चांस को थोड़ा सा सीरियसली लो, क्योंकि अगर आप सीरियसली नहीं लोगे आपका ही लॉस है, क्योंकि आप फेल होगे तो फिर आपका रिजल्ट खराब होगा। बट एक चीज़ सोच के देखो, अगर आप मेहनत अच्छे से करते हो, आप एग्जाम दोगे, आपका ही रिजल्ट अच्छा आएगा, लाइफ में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा आगे चल के करियर में। तो अगर सब चीज़ आपके अराउंड ही रिवॉल्व हो रहा है, क्यों ना इसको अच्छे से किया जाए, अच्छे से पढ़ाई कर लिया जाए, अच्छे से प्रिपरेशन करके एग्जाम दे दिया जाए और रिजल्ट भी अच्छा आ जाएगा, सब आपके फेवर में ही होगा और डिपेंड भी आपके ऊपर ही होता है। अगर सब चीज़ तुम्हारे अराउंड रिवॉल्व हो रहा है तो क्यों ना अच्छे से कर लिया जाए, है ना। ये क्वेश्चन आप खुद को भी बोलो और देखना, फिर मोटिवेशन भी आएगा सब चीज़ करने के लिए। प्रिपरेशन में आपको हंड्रेड परसेंट सिलेबस भी कवर नहीं करना है, कुछ चुनिंदे टॉपिक्स को पता करो, वन शॉट वीडियोस देख लो यूट्यूब पे और प्रीवियस ईयर पाँच साल के क्वेश्चन सॉल्व कर लो, बस इतना। एनसीईआरटी से पढ़ते हो, एनसीईआरटी से पढ़ो, क्वेश्चन सॉल्व करो, बट पाँच साल का पेपर बिल्कुल सॉल्व करना। प्रीवियस फाइव ईयर्स पेपर्स जो मेन सब्जेक्ट्स के हुए थे, कंपार्टमेंट के भी पाँच साल के पेपर सॉल्व कर लेना। पाँच साल मतलब 2019 से लेकर, बीच में तो कोविड की वजह से एक दो साल का पेपर इधर उधर हुआ होगा, टर्म वन टर्म टू करके, तो पिछले पाँच साल का आप 18 से लेकर या 19 से लेकर 25 तारीख, पच्चीस जो 24 है मार्च, अभी तक सारा पेपर्स देख लो, पांच पेपर्स, और बस पानी पीते रहो सफिशिएंट, बहुत गर्मी है बहुत जगह पे, हाइड्रेटेड रखो खुद को, यही टिप्स है। और Last Date है पंद्रह जून, पंद्रह जून से पहले डेफिनेटली फॉर्म को फिलअप कर लो और सबमिट कर लो, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि कंपार्टमेंट रिलेटेड बहुत सारी चीज़ों के बारे में हम बात करते हैं। और भी कुछ आपका डाउट है कमेंट में लिख लेना, मैं तुरंत एक एक हर रोज़ एक वीडियो बना रहा हूँ, तो उस वीडियो में कवर करके आपको बता दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक keep learning, keep exploring and keep smiling. Thank you so much.